और Nitish कुमार बिल्कुल मोहिनी की तरह है, जिसे देवता भी चाह रहे हैं, असुर भी चाह रहे हैं, सत्ता रूपी अमृत उनके हाथ से पीना चाह रहे हैं, बस यही कहानी है बिहार की। बिल्कुल बाधित हो रहा है।
अच्छा।
जब सरकार आपकी स्टेबल नहीं रहेगी तो कौन सा इन्वेस्टर आपके बिहार में आके इन्वेस्ट करेगा? सारा ये इन्वेस्टमेंट आपका यूपी उठा के लेके जा रहा है। स्टेबल गवर्नमेंट है, मेजोरिटी की गवर्नमेंट है। ये राजनीति समझ से परे है, ना इन लोगों की कोई विचारधारा है, ना कुछ है, सिर्फ सत्ता से चिपक के रहना है, बस यही।
देखिए, उम्मीद तो ऐसा ही है जिस तरीके का उनका पिछला रिकॉर्ड रहा है कि कभी इस पार्टी में कभी इस पार्टी में, और ऐसा बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि Nitish कुमार के एक पॉकेट में इस्तीफा होता है, एक में उनका जो उसको क्या बोलते हैं ज्वाइनिंग जो होता है शपथ पत्र होता है और ऊपर उनके फेविकॉल होता है।
ज्वाइनिंग
एक तरफ वो त्याग पत्र देते हैं, दूसरी तरफ वो उसको अपना जाके वहाँ पे शपथ ग्रहण करते हैं और फेविकॉल लगा के चिपक जाते हैं कुर्सी से।
राम मंदिर मुख्य मुद्दा रहा है भाजपा का, और 500 सालों की गुलामी हटी है, ये बिल्कुल फर्क पड़ेगा और क्लियर मेजोरिटी हम लोग भाजपा को देंगे राम मंदिर के नाम पर।
राम मंदिर के नाम पर वोट दिया जाए।
बिल्कुल बिल्कुल जात पात पे ही होगा।
बिल्कुल।
छः महीने आने दीजिए, चुनाव से छः महीने पहले शुरू हो जाएगा कि हमारे जात को कितने सीट मिले, किस पार्टी ने कितना सीट दिया, वो बिल्कुल होना है। बिहार की यही मानसिकता है। असर कुछ नहीं है। Nitish कुमार की आखिरी पारी है, वो बस कुर्सी से चिपक के बैठना चाहते हैं और कुछ नहीं है। ये सभी को पता है कि Nitish कुमार की आखिरी पारी है और उनको बिहार के विकास से कोई मतलब नहीं है, उन्हें किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, बस कुर्सी से बने रहना है। वो उनका वो अनप्रिडिक्टेबल आदमी है, वो कब इधर रहेंगे कब उधर रहेंगे। बिहार में दस सालों में कुछ नहीं, विकास की कोई विकास का कोई भी सूरत नहीं बदला बिहार का। सिर्फ सरकार बदलती रही, गठबंधन बदलता रहा, चेहरा वही रहा, लेकिन बिहार नहीं बदला।
नमस्कार, मुजफ्फरपुर आप देख रहे हैं, मेरा नाम है आदित्य। देखिए, बिहार में इन दिनों सियासी भूचाल काफी तेज हो गया है और ऐसे में ठंड के बीच में जो है राजनीति काफी गर्माहट सी महसूस हो रही है। सत्ता परिवर्तन को लेकर के कई सारी कयासें भी लगाई जा रही है। तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए मुजफ्फरपुर के कुछ युवाएं हैं जिनसे जानेंगे कि क्या इन लोगों का राय है, क्या लग रहा है जिस तरह से राजनीति माहौल बना हुआ है, ऐसे में फिर Nitish कुमार पलटी मारेंगे?
वो तो उनकी पुरानी आदत है। वो उनका वो अनप्रिडिक्टेबल आदमी है, वो कब इधर रहेंगे कब उधर रहेंगे। बिहार में दस सालों में कुछ नहीं, विकास की कोई विकास का कोई भी सूरत नहीं बदला बिहार का। सिर्फ सरकार बदलती रही, गठबंधन बदलता रहा, चेहरा वही रहा, लेकिन बिहार नहीं बदला। और रह गई सबसे बड़ी गलती भाजपा की भी है कि जो खुद गृह मंत्री बोलते हैं कि हम दोबारा वापस नहीं लेंगे, और फिर उसके बाद अब सारे दरवाजे खोलकर बता रहे हैं सुशील कुमार मोदी। तो ये राजनीति समझ से परे है, ना इन लोगों की कोई विचारधारा है ना कुछ है, सिर्फ सत्ता से चिपक के रहना है, बस यही उनका।
अच्छा, इस निर्णय से क्या लग रहा है आने वाले चुनाव में असर दिखने को मिलेगा?
असर कुछ नहीं है। Nitish कुमार की आखिरी पारी है, वो बस कुर्सी से चिपक के बैठना चाहते हैं और कुछ नहीं है। ये सभी को पता है कि Nitish कुमार की आखिरी पारी है और उनको बिहार के विकास से कोई मतलब नहीं है, उन्हें किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, बस कुर्सी से बने रहना है।
अच्छा, इस उलट फेर से, सत्ता उलट फेर से जो है कहीं ना कहीं बिहार का कार्य बाधित तो नहीं हो रहा है जो विकास का?
बिल्कुल बाधित हो रहा है। जब सरकार आपकी स्टेबल नहीं रहेगी तो कौन सा इन्वेस्टर आपके बिहार में आके इन्वेस्ट करेगा? सारा ये इन्वेस्टमेंट आपका यूपी उठा के लेके जा रहा है। स्टेबल गवर्नमेंट है, मेजोरिटी की गवर्नमेंट है। बिहार में यही पिछले दस साल से चल रहा है, हर अढ़ाई साल पे सरकार बदल रही है, और Nitish कुमार बिल्कुल मोहिनी की तरह है, जिसे देवता भी चाह रहे हैं, असुर भी चाह रहे हैं, सत्ता रूपी अमृत उनके हाथ से पीना चाह रहे हैं, बस यही कहानी है बिहार की।
अच्छा, कौन लोग हैं जो इस स्थिति में बिहार को बेहतर बना सकते हैं?
अभी तो फिलहाल एक या तो चिराग पासवान है या भाजपा है, या खुले तौर पे भी अगर तेजस्वी अकेले सरकार बनाते हैं, एक कहने का मतलब ये है कि मेजोरिटी की सरकार हो तभी कुछ हो सकता है, तभी किसी बाहर की इंडस्ट्रियलिस्ट को या फिर बिजनेसमैन को बिहार पे भरोसा होगा जब तक मेजोरिटी की सरकार हाँ सरकार नहीं, जब तक नहीं, गठबंधन जब तक रहेगा ये चलता रहेगा।
स्वतंत्र रूप से जो है सरकार में। अच्छा, Nitish कुमार को अगर फिर भाजपा में वापसी करते हैं तो कहीं ना कहीं भाजपा का वोट बैंक पर जो है असर देखने को मिलेगा।
बिल्कुल पड़ेगा। जब जिस जिस विचारधारा से वो आ रहे हैं, जिसके कारण उनके साथ चिराग पासवान या अन्य जातियां या जो भी ओबीसी ईबीसी वगैरह जो जुड़ रहे हैं, उनके लिए तो ये धोखे वाली बात है कि कभी आप Nitish कुमार को सटा देते हैं, कभी आप बोलते हैं कि अब कभी वापसी नहीं होगी, और फिर बोलते हैं कि सारे द्वार खुले हुए हैं, राजनीति में कभी कोई द्वार बंद नहीं होता है। तो इससे तो बिल्कुल फर्क पड़ेगा भाजपा के वोटर्स पे।
अच्छा, आने वाला जो चुनाव है वो किस पे होगा? अधिकतर देखा जाता है मंदिर मस्जिद जात पात धर्म विशेष पर होता है, तो इस बार जो है वोट किस पे होगा?
बिल्कुल जात पात पे ही होगा। छः महीने आने दीजिए, चुनाव से छः महीने पहले शुरू हो जाएगा कि हमारे जात को कितने सीट मिले, किस पार्टी ने कितना सीट दिया, वो बिल्कुल होना है। बिहार की यही मानसिकता है।
राम मंदिर एक विशेष मुद्दा बन गया हुआ है, तो क्या लग रहा है कि 2024 के चुनाव में राम मंदिर का असर देखने को मिलेगा?
बिल्कुल असर देखने को मिलेगा। 2024 राम मंदिर मुख्य मुद्दा रहा है भाजपा का, और 500 सालों की गुलामी हटी है, बिल्कुल फर्क पड़ेगा और क्लियर मेजोरिटी हम लोग भाजपा को देंगे राम मंदिर के नाम पर।
राम मंदिर के नाम पर वोट दिया जाए।
बिल्कुल।
बिल्कुल, और भी लोग हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। क्या लग रहा है जिस तरह से जिस तरह से लगातार जो है सियासी काफ़ी तेज हो गया है, सत्ता परिवर्तन को लेकर के कई सारी कयासें लगाई जा रही है, कहा जा रहा है कि अब अब या कब कब किस समय क्या हो जाए कोई नहीं जानता है, लगातार किस समय जो है सत्ता उलटफेर हो सकती है, तो ऐसे में क्या लग रहा है Nitish कुमार फिर से पलटी मारेंगे?
देखिए, उम्मीद तो ऐसा ही है जिस तरीके का उनका पिछला रिकॉर्ड रहा है कि कभी इस पार्टी में कभी इस पार्टी में, और ऐसा बहुत सारे लोगों का कहना होता है कि Nitish कुमार के एक पॉकेट में इस्तीफा होता है, एक में उनका जो उसको क्या बोलते हैं ज्वाइनिंग जो होता है, शपथ पत्र होता है, और ऊपर उनके फेविकॉल होता है।
ज्वाइनिंग
एक तरफ वो त्याग पत्र देते हैं, दूसरी तरफ वो उसको अपना जाके वहाँ पे शपथ ग्रहण करते हैं और फेविकॉल लगा के चिपक जाते हैं कुर्सी से। तो ये उनका बस उनका फोकस इतना ही होता है कि हमें किसी भी तरीके से बिहार की सर, सरकार में रहना है, बात बाकी दुनिया कहीं जाए इधर उधर हो जाए उससे उनको कोई मतलब नहीं, उनको बस अपने कुर्सी से मतलब है।
जनता के कामों से जो है कहीं ना कहीं।
बिल्कुल, जनता उनसे जो है त्रस्त हो चुकी है। जनता को कब मतलब जनता तो एक उनको वोट देती है कि हाँ चलिए हमारे ये मुख्यमंत्री के चेहरा है, हमने उनको वोट दिया। आज वो इस पार्टी से हैं और कल उस पार्टी में चले जाएंगे। आज वो एक समय ऐसा था कि लालू यादव और उनके परिवार को गालियाँ देते थे, जो भाषण में ऑन रिकॉर्ड है, वो मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि अपने मन, मन से बोल रहा हूँ। ऑन रिकॉर्ड होने के बावजूद अब अब देखिए अभी दोनों आदमी साथ में हैं। लालू यादव भी उनको हमारे मित्र हैं, ऐसे हैं, चाचा हैं, ये हैं, वो हैं। और एक समय उनका पिछला रिकॉर्ड देखिए लाइव जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है मीडिया को या अपने भाषण में जो भाषण जिस तरीके का उन्होंने दिया है, जो जिन शब्दों का प्रयोग किया है, शायद ये देखते हुए हमें नहीं लगता है कि नीतीश कुमार कब किधर पलटी मार जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं है।
Nitish लालू की सरकार मजबूत है, मतलब अच्छा है, या फिर Nitish मोदी की सरकार?
देखिए, ये आप और हम कैसे डिसाइड कर सकते हैं? ढाई साल उन्होंने इन, इनके साथ काम किया और ढाई साल उनके साथ काम किया। हो सकता है जिन योजनाओं को भाजपा के साथ रहते हुए उन्होंने स्वीकृति दी होगी, वो राजद से जुड़ने के बाद वो सारे योजनाओं को रोक दिया गया होगा। ये तो इंटरनली हर गवर्नमेंट ऑफिस, गवर्नमेंट में होता ही होता है, ये आपको भी मालूम है, हमको भी पता है। तो आप कैसे डिसाइड करिएगा कि हाँ जो योजना मान लेते हैं कि भाजपा के साथ उन्होंने शुरू किया होगा, हो सकता है कि राजद में से साथ में जब सरकार उन्होंने बनाया तो राजद ने उस चीज़ को बोला कि नहीं भाई, आपने ये योजना उस समय स्वीकृत किया था, अब ये योजना आगे कार्यरत नहीं रहेगा।
अगर Nitish कुमार भाजपा में फिर से वापस आते हैं तो क्या लग रहा है कि उनके कहीं ना कहीं भाजपा के वोट बैंक पर असर देखने को मिलेगा?
देखिए, बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि Nitish कुमार से पूरी बिहार की जनता त्रस्त है। जन बिहार में ऐसा कोई इंसान नहीं है जो अब उनको एक मुख्यमंत्री के तौर पे देखना चाह रहा है, ठीक है। और अगर वो भाजपा से वापस जुड़ते हैं तो इससे Nitish कुमार को तो फायदा होगा, लेकिन हमारी भाजपा पार्टी जो है उसको वोट बैंक पे बहुत तगड़ा असर पड़ेगा और ये चीज़ जो है उनके भाजपा के भविष्य के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होगा अगर वो उनके साथ जोड़ते हैं तो।
आने वाले चुनाव में किस पर वोट होगा?
देखिए, अगर आने वाले वोट की आप बात करते हैं तो चलिए मैं दो शब्द यही कहना चाहूँगा कि मोदी जी और योगी जी के सफल प्रयासों की वजह से राम मंदिर तो हमें प्राप्त हुआ, इसकी बहुत खुशी है।
राम मंदिर के नाम पर वोट के मतलब जो संख्या
नहीं, राम मंदिर के नाम पे तो उनको वोट मिलेगा, ठीक, जरूर मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। जन, जो जो अभी तक जो ये 500 सालों का जो वनवास था हमारा, ठीक है, ये अगर किसी ने ख़त्म किया है तो वो सिर्फ और सिर्फ उन्होंने ही किया है, शायद दूसरी कोई पार्टी संभव नहीं था जो इस काम को कारित कर पाती। तो बिल्कुल भाजपा के लिए तो ये बहुत बड़ा गोल्डन चांस है जो भाजपा को मिलेगा ही मिलेगा, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है।
आने वाले समय में मतलब राम मंदिर के नाम पर वोट भी
देखिए, राम मंदिर के नाम पे तो मिलेगा ही मिलेगा, और जो भाजपा जो आगे अपना कार्य कर रही है, जो अभी जैसा सुनने में आ रहा है कि एएसआई जो है हमारी, वो यूपी में जो आपका मथुरा है और वहाँ पे और काशी विश्वनाथ दोनों जगहों पे अपना कार्य आगे कर रही है, तो इन सब चीज़ों से भी भाजपा को बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होने जा रहा है, क्योंकि ये तीन चीज़, तीन जो जगह हिंदू का जो सबसे पीक धर्म स्थल है, वहीं पे सबसे ज़्यादा अगर कब्जा है तो यही तीन जगहों पे। अगर ये तीन जगह खाली हो जाता है तो भारत सबसे संपन्न जगह रहेगा, ना कभी यहाँ पे दंगा होगा ना फसाद होगा, और भाजपा बहुत लंबे अरसे तक मेजोरिटी के साथ भारत पे शासन करेगी।
बिल्कुल, और भी लोग हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। अरे क्या कहेंगे जिस तरह से लगातार जो है सियासत काफ़ी तेज है, लोग सत्ता परिवर्तन को लेकर के कई सारी कयास लगा रहे हैं, कौन लोग जो है Nitish कुमार फिर से पलटी मारेंगे क्या?
ये तो कल की उनकी बैठक ये होगी, कल उनकी बैठक हो रही है, उसके बाद में वो फैसला लेंगे। क्या होगी नहीं होगी, अभी तो ये अंधेरा में है सब कोई।
अच्छा, सत्ता उलटफेर के कारण कहीं ना कहीं विकास बिहार का जो है बाधित तो नहीं हो रहा?
देखिए, बिहार का विकास ऐसे भी अभी बाधित ही चल रही है और हो सकता है पलटी मारने के बाद में और अगर भाजपा में जाते हैं तो बिहार के विकास और अच्छा हो।
अच्छा, चूंकि आप लोग कई लोगों का जो है कार्यकाल देखे होंगे, कई नेताओं का कार्यकाल देखे हैं, तो इनमें कौन बेहतर काम किया और किस दौर का जो है कार्य लगभग?
बेहतर ही काम किए थे आज से दस साल पहले बेहतर काम किए थे। इधर पाँच साल ये थोड़ा सा इनका कार्यकाल थोड़ा ठीक ठाक नहीं चल रहा है।
Nitish कुमार। अच्छा, अब कौन लोग हैं जो बिहार को बेहतर बना सकते हैं बिहार के लिए?
भाजपा।
भाजपा। आने वाले समय में चुनाव अधिकतर देखा जाता है धन बल, धर्म, जाति, मंदिर, मस्जिद, इसके आधार पर वोट होता है, तो ऐसे में जो इस बार जो वो वोट होगा वो किसके आधार पे होगा?
इस बार वोट देखिए, बिहार की राजनीति सबसे अलग है। यहाँ जात पात की राजनीति आज तक होती आ रही है और यही होगी। हाँ, कोई भी आए, बस यहाँ की राजनीति में कोई परिवर्तन होगा नहीं, जैसा पहले हो रहा है वैसा ही होगा।
उलट मतलब लग रहा है कि फिर से सत्ता परिवर्तन हो सकता है इस बार बिहार का?
ये हाँ, कयास लगाया जा रहा है, लेकिन ऐसा संभावना नहीं है।
कयास लगाए जा रहे हैं।
अब देखिए।
बिल्कुल, तो आपने सुना कई सारे जो मुजफ्फरपुर के लोग हैं उन्होंने साफ साफ उनका कहना है कि कयास लगाई जा रही है सत्ता परिवर्तन को लेकर के, कई सारी बात सामने आ रही है जिसमें इन लोगों का भी कहना है कि कहीं ना कहीं इस उलटफेर, सरकार के उलटफेर से जो है बिहार का विकास का कार्य कहीं ना कहीं बाधित होता दिख रहा है। तो इसी तरह तमाम खबरों के लिए देखते रहिए मुजफ्फरपुर।
मुजफ्फरपुर में पाएं शानदार क्वालिटी के ईंट, वो भी सीधे चिमनी से आपके दरवाजे तक।
अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड के साथ, जो है ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर ऑफ
कजारिया। देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं।
और जहां मिलती है सभी प्रकार के Indian and imported granite, marble, sanitary एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकर्षक संग्रह।
माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड मतलब a complete floor solutions.
New zero mile Dadar road Muzaffarpur. Call double nine three four seven five three triple one.